नमस्कार, आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल शिक्षा सबको में। हम लोग NIOS की उच्चतर माध्यमिक कक्षा यानी इंटरमीडिएट का अर्थशास्त्र विषय पढ़ रहे हैं। तो आप लोगों से अनुरोध है कि आप लोग हमारे अगर वीडियोस आपको पसंद आते हैं तो उनको लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में जो ये बेल आइकन होता है इसको प्रेस कीजिए ताकि आप लोगों को हमारे जो भी अपडेट हैं वीडियो से संबंधित वो समय पर मिलते रहें। और साथ साथ मैं आपके साथ अपना जो व्हाट्सएप नंबर है वो शेयर करूँगा। ये हमारे चैनल का व्हाट्सएप नंबर है seven eight nine five eight six zero seven five seven. आप लोग अपनी इस विषय से संबंधित या कोई और विषय से संबंधित कोई भी शंका होती है, कोई प्रश्न होता है, कोई सवाल होता है, तो आप लोग हमारे से इस नंबर पर मैसेज कर कर पूछ सकते हैं। हम लोग आपको जल्दी से जल्दी आपकी जो समस्या है उसका समाधान करने की पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। और इसके साथ साथ आप लोगों से फिर एक बार वो अनुरोध रहेगा कि आप लोग अपने जानने वाले, अपने दोस्त, ऐसे लोग जो कि किसी भी हिंदी माध्यम के बोर्ड से पढ़ रहे हैं, उनके साथ हमारी इन वीडियोस को, हमारे चैनल को जरूर शेयर कीजिएगा। हम लोग मॉड्यूल तीन पढ़ रहे हैं जिसका कि शीर्षक है सांख्यिकी का परिचय। तो इस मॉड्यूल के अंतर्गत हम लोग अध्याय छः पर हैं जिसका शीर्षक है आंकड़ों का संग्रह और वर्गीकरण। तो इस अध्याय को हमने पिछले वीडियो में प्रारंभ कर दिया था जिसमें कि हमने क्या-क्या चीज़ें देखी थी, एक बार रिवाइज कर लेते हैं, पुनर्कथन कर लेते हैं। आंकड़ों का संग्रह के बारे में हमने पढ़ा था कि किस प्रकार से आंकड़ों का संग्रह किया जाता है, क्या-क्या विधियां होती हैं, किस प्रकार से दो प्रकार के आंकड़े होते हैं, प्राथमिक आंकड़े, प्राथमिक आंकड़ों को एकत्र करने की विधियां पढ़ी थी। इसी प्रकार से द्वितीयक आंकड़े जो होते हैं उनके स्रोतों के बारे में पढ़ा था कि वो कहाँ-कहाँ से हम द्वितीयक आंकड़ों को इकट्ठा कर सकते हैं, क्या-क्या स्रोत हैं उसके, कहाँ-कहाँ पर द्वितीयक आंकड़े पाए जाते हैं या कहाँ छपते हैं, ठीक है ना। तो प्रकाशित भी होते हैं और अप्रकाशित, दोनों प्रकार से आप द्वितीयक आंकड़े जुटा सकते हैं। प्राथमिक आंकड़े क्या होते हैं, जो कि आप पहली बार जुटा रहे होते हैं, जो कहीं पर मौजूद पहले से नहीं होते हैं। अगला हमने जो टॉपिक पढ़ा था वो था आंकड़ों का व्यवस्थापन और संक्षेपण, मतलब आंकड़ों को अरेंज करना, सही ढंग से लगाना, व्यवस्था करना उनका, और संक्षेपण के बारे में पढ़ा था। इसकी हमने दो विधियां पढ़ी थी, पहली थी श्रृंखला या सारणी जिसको एरेज बोलते हैं इंग्लिश में, और दूसरी थी aavrti bantan. aavrti bantan, आवर्ती मतलब क्या होता है, जो भी जो जैसे कोई संख्या है वो जितनी बार एक सीरीज में या एक श्रृंखला में आएगी वो उसकी आवर्ती कहलाएगी। मान लीजिए अगर कोई किसी कक्षा में चालीस विद्यार्थी हैं और उनके अलग-अलग उनको अंक प्राप्त हुए हैं और मान लीजिए पच्चीस अंक जो हैं वो चार विद्यार्थियों को मिले हैं, तो पच्चीस की आवर्ती जो हो जाएगी उस कक्षा के जो आंकड़े हैं उसके हिसाब से पच्चीस की आवर्ती चार हो जाएगी, क्योंकि वो चार बार रिपीट हुआ है, ठीक है ना, वही अंक चार बार आया है, चार बार दोहराया गया है। तो आवर्ती का मतलब दोहराव से होता है, ठीक है ना, बार बार चीज़ को रिवाइज मतलब रिपीटिशन कहेंगे, रिवाइज नहीं, रिपीटिशन कहा जाएगा इसको, ठीक है ना, बार बार आना। तो अब आज हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे aavrti bantan की रचना, मतलब जो frequency distribution है उसको कैसे बनाते हैं। तो frequency distribution को बनाने के कुछ तरीके हैं, जैसे एक apverji varg होता है जिसको कि एक्सक्लूसिव क्लास बोलते हैं। क्लास आपको मैंने बताया था, जो दो एक क्लास में दो सीमाएँ होती हैं, एक वर्ग में दो सीमाएँ होती हैं, एक ऊपरी सीमा और एक निचली सीमा। तो इन जो जो हमारे पास संख्या का समूह रहता है, अंकों का समूह है, उन अंकों के समूह को हम इन वर्गों के हिसाब से संक्षेप में लगा देते हैं, ठीक है ना, मतलब हम छोटा कर देते हैं उन आंकड़ों को। जो हमारे पास आंकड़े हैं वो हम उनको संग्रहण करने के लिए हम उसको इस प्रकार से वर्गों के हिसाब से उसको बांट देते हैं, ठीक है ना। तो इसमें एक वर्ग जिसको हम बना सकते हैं aavrti bantan जो होता है एक प्रकार का, वो होता है एक्सक्लूसिव क्लास या apverji varg. क्या होता है अभी आप इसके बारे में जानेंगे। अगला है samaveshi varg या inclusive class. उसके बाद है खुली सीमा वर्ग या ओपन एंडेड क्लास, और असमान वर्ग या अनइक्वल क्लास, और संचयी आवृत्ति या क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, जिस, ठीक है। तो ये क्या चीज़ें हैं, कैसे इनको हम देखते हैं, वो एक एक करके सारे एग्जाम्पल के साथ देखते चले जाते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहला जो वर्ग होता है जिस प्रकार से हम aavrti bantan बना सकते हैं वो है apverji varg या जिसको एक्सक्लूसिव क्लास बोलते हैं, ठीक है ना, इंग्लिश में बोलते हैं एक्सक्लूसिव। एक्सक्लूसिव का मतलब होता है हटा के, ठीक है ना, अपवर्जी का मतलब हुआ हटा के, मतलब उसको इंक्लूड नहीं करेंगे। क्या इंक्लूड नहीं करेंगे वो आप जान लेंगे आप। इस प्रकार की श्रृंखला की रचना में प्राय वर्गों की ऊपरी सीमाओं को उस वर्ग में नहीं बल्कि अगले वर्ग में स्थान दिया जाता है, ठीक है ना। मतलब जो वर्ग की ऊपरी सीमा होगी वो दूसरे वाले में इंक्लूड होगी, दूसरे वर्ग में कैसे होगी वो आप जब अभी इसको देखेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। जैसे एक एग्जाम्पल है कि 20 से 25 का वर्ग है एक, तो 20 से 25 के वर्ग में वे सभी संख्याएँ सम्मिलित होंगी जिनका मान 20 या 20 से अधिक किंतु 25 से कम रहता है, समझ गए। मतलब अगर 20 से 25 के वर्ग की बात कर रहे हैं तो इसमें कहाँ तक संख्याएँ आएंगी, 20 से 24 तक की संख्याएं केवल इस वर्ग में ली जाएंगी। अगर 25 है तो 25 अगले वर्ग में चला जाएगा, ठीक है ना। तो जो ऊपरी सीमा है, ऊपरी सीमा क्या है वर्ग की, इसकी 25 है। 20 से 25 अगर वर्ग है तो उसकी निचली सीमा या निम्न सीमा जो छोटी सीमा है वो तो हो गई 20, और जो ऊपरी सीमा है वो हो गई 25। तो 25 इस वर्ग में इंक्लूड नहीं होगा, 25 का नंबर जो है वो अगले में जाएगा, ठीक है ना। कैसे ही अभी आप एग्जाम्पल में देख लेंगे। 25 की संख्या अगले वर्ग यानी कि 25 से 30 में चली जाएगी। हम कह रहे हैं ना अगले वर्ग में जाएगा तो अगला वर्ग कौन सा होगा, 20 से 25 है, 5 का डिफरेंस है, ठीक है ना, अंतर 5 का है, तो अगला जो वर्ग बनेगा वो बनेगा 25 से 30। तो 25 की संख्या जो होगी वह इस वर्ग में आएगी, और यहाँ पर इस वर्ग से कौन सी संख्या आगे चली जाएगी, 30 वाली, 30 वाली संख्या आगे कैलकुलेट, आगे गिनी जाएगी, ठीक है ना।
जैसे हमारे पास वही जो हमने कुछ विद्यार्थियों के जो नंबर लिए थे, चालीस विद्यार्थियों के, उनको हम इस apverji varg वाले क्लास में लगाकर आपके किताब में एक एग्जाम्पल दिखा रखा है। तो इसमें आप देखते चलिए, जैसे ये 20 से 25 है, ठीक है ना, तो 20 से 25 का है वर्ग, इसमें जो निचली सीमा है वो है 20, ठीक है ना, और ऊपरी सीमा है 25। तो अभी हमने बात की थी कि 25 वाला हम इसमें काउंट नहीं करेंगे। तो 20 से 25 में कितनी चीज़ें हैं, एक तो 20 खुद है और एक है 25। तो हम 25 को कहाँ लेंगे, 25 को हम अगली सीमा में लेंगे, ठीक है ना, जो 25 से 30 में जाएगा 25। तो 20 से 25 में सिर्फ कितने शब्द हैं, ये कितने अंक हैं, केवल एक अंक है, ठीक है ना, इसलिए इसने यहाँ पे इसकी संकेत चिन्ह एक लगाया है और आवृत्ति लिख दी है एक। तो 20 से 25 की जो आवृत्ति है वो है एक। अब 25 से 30 की आवृत्ति कितनी हो जाएगी, 25 से देखिए आप ऊपर कितने हैं, 25, 27, 28, ठीक है ना, 25 से 30 में, और 30, लेकिन 30 इसमें शामिल नहीं होगा, 30 कहाँ जाएगा, 30 अगले वर्ग में जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे कितने अंक हो जाएंगे, एक 25, 27 और 28, मतलब कितने, 3, ठीक है ना, यानी कि 3, तो 1, 2 और 3, तो इसकी आवृत्ति कितनी हो गई, 3, ठीक है। मुझे लगता है आपको समझ में ये चीज़ आ जाएगी, ठीक है ना, कोई इतनी मुश्किल नहीं है। तो इसमें क्या है, ऊपरी जो सीमा है, जो ऊपरी वर्ग, वर्ग की जो ऊपरी सीमा है वो अगले वर्ग में उसको लिया जाएगा, उसको गिना जाएगा, ठीक है। अगला है samaveshi varg. samaveshi varg का मतलब इसको इंग्लिश में बोलते हैं inclusive class. Inclusive class मतलब समा लेना, ठीक है ना, मतलब दोनों को एक साथ ले लेना, जो चीजें हैं उनको सबको एक साथ लेकर चलना। तो इसमें क्या होता है, इस विधि में प्रत्येक वर्ग की निम्न सीमा को पूर्ववर्ती वर्ग की उच्च सीमा से एक अधिक माना जाता है। उच्च और निम्न सीमाओं के समान संख्याएं उसी वर्ग में गिनी जाती हैं, ठीक है ना। तो इसमें क्या है, इस विधि में प्रत्येक वर्ग की निम्न सीमा जो होगी, जैसे ये हम अगर 20 से 25 की बात करें, ठीक है, तो उसमें निम्न सीमा क्या हो गई, 20 हो गई, ठीक है ना, को पूर्ववर्ती वर्ग की उच्च सीमा से एक अधिक माना जाता है। तो उससे पहले वाली कौन सी रही होगी, 19 रही होगी, ठीक है ना, मतलब उससे एक अधिक लेना है, ठीक है। तो अभी कैसे होगा ये आप एग्जाम्पल में देख लेना। इसी कारण इसे samaveshi varg का नाम दिया जाता है। क्यों? क्योंकि उसमें उसको भी आप इंक्लूड करके चलते हैं, inclusive class है ये। उदाहरणतः वर्ग 20 से 24 में 20 और 24 दोनों ही संख्या तथा इनके बीच की संख्याएं इसी वर्ग में गिनी जाएंगी। जैसे पिछले में हमने देखा था कि जो ऊपरी वाली जो वर्ग की सीमा थी, ऊपरी सीमा थी, वो अगले में चली गई थी, यहाँ अगले में नहीं जाएगी, यहाँ वो दोनों एक में ही लिखी जाएंगी, ठीक है ना, एक में ही मानी जाएंगी। लेकिन अब अगला जब 20 से 24 अगर आपने वर्ग बना लिया तो अगला वर्ग जो होगा वो 24 से शुरू नहीं होगा, वो होगा 25 से शुरू, ठीक है ना, वो बन जाएगा 25 से 29, ठीक है।
ठीक है ना? तो जो 24 है, 24 के बाद 25, 25 और से लेके 29 तक इसमें आएँगे, ठीक है ना। अब कैसे है ये अभी आप इसमें देख लीजिए। जैसे फिर वही आंकड़े ले लिए हमने 40 विद्यार्थियों के और उनको फिर दोबारा से वर्गों में लगा लिया। तो 20 से 24 वाला जो वर्ग है उसमें 20 से लेके 24 तक की सारी संख्याएँ इसमें सम्मिलित की जाएँगी। तो कौन कौन सी संख्याएँ हैं? केवल 20 है एक संख्या, ठीक है ना। 20 से 24 के बीच में सिर्फ एक संख्या है तो इसलिए इसकी आवृत्ति एक ही होगी, ठीक है ना। संकेत चिन्ह भी एक लगेगा। 25 से 29 अगर हम देखने जाएँ तो 25 से 29, 25 भी इंक्लूड होगा और 29 भी इंक्लूड होगा। तो 25, 27 और 28 कितनी है? 3। तो इसकी आवृत्ति हो गई 3, ठीक है। ऐसे ही 30 से 34 को अगर आप देखेंगे, 30, 31, 32, 33 और 34, ये 5 हैं, ठीक है ना। कितने हैं ये? 5। तो 1 2 3 4 और एक उसको कट कर दिया तो हो गया 5। कितनी है इसकी आवृत्ति? 5। इस तरीके से हम इसको टेबल में सजा लेंगे। ये इसका एक aavrti bantan बन जाएगा। और किस प्रकार का aavrti bantan होगा ये? समावेशी वर्ग वाला। कैसे वर्ग वाला? समावेशी, inclusive class वाला, ठीक है। अगला है वो है खुली सीमा वर्ग या ओपन एंडेड क्लास। इसमें क्या होता है, खुली सीमा के वर्ग बंटनों में कम से कम एक वर्ग की एक सीमा खुली रहती है। मतलब जो, जो उसमें वर्ग लेते हैं उसमें एक सीमा खुली रहती है, ठीक है ना। एक सीमा खुली रहती है मतलब उसमें कोई भी संख्या आ सकती है, ठीक है। कैसे आ सकती है अभी आप देखेंगे। ऐसी श्रृंखलाओं में प्रायः न्यूनतम वर्ग की निम्न सीमा तथा उच्चतम वर्ग, समझ रहे हो आप, एक तो सबसे पहले जो वर्ग होगा वो होगा न्यूनतम वर्ग और जो सबसे लास्ट में होगा वो होगा उच्चतम वर्ग। तो न्यूनतम वर्ग की निम्न सीमा जहाँ से वो शुरू हो रहा है और उच्चतम वर्ग की उच्च सीमा जहाँ पे वो खत्म हो रहा है, ठीक है ना। इसकी जो न्यूनतम सीमा है, निम्न सीमा है, उच्च सीमाएँ हैं वो नहीं होती हैं, उसमें कोई सीमा नहीं होती है, इसलिए उसको खुली सीमा कहा जाता है, ठीक है ना। खुली सीमा का मतलब क्या है, जो सबसे छोटा वाला वर्ग है उसकी निम्न सीमा नहीं है और सबसे ऊँचे वाले की ऊपरी सीमा नहीं है। तो क्या है ये, इस वर्ग में कहीं से लेके कहीं तक की भी संख्याएँ आ सकती हैं, ठीक है ना। पूरा स्कोप है। कैसे, इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। वही 40 विद्यार्थियों के आंकड़े हैं, तो इसमें हमने क्या लिया है, 25 से कम। इसमें जो पहला वर्ग बना है वो है 25 से कम। तो 25 से कम की जितनी संख्याएँ हैं वो 20 हो, 15 हो, 16 हो, 10 हो, 9 हो, 8 हो, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, कोई सी भी हो, ठीक है ना, वो सारी की सारी इस वर्ग में आ जाएँगी, ठीक है ना। इत्तेफाक की बात यह है कि यहाँ पर केवल एक ही संख्या है 25 से कम, वो है 20, इसलिए इसकी आवृत्ति यहाँ पर एक ही आ रही है। जो हमारा संख्या समूह है, जिस जो हमारा आंकड़े दिए हुए हैं, उसमें केवल एक ही संख्या है जो कि 25 से कम है।
आप समझ रहे होंगे मतलब। तो ये खुली सीमा वर्ग है, इसमें 25 से कम मतलब अगर इसमें 25 से कम वाली 50 संख्याएँ भी होती तो वो भी सारी की सारी इसी में आ जाती, चाहे उसकी आवृत्ति कितनी हो जाती। ऐसे ही जो सबसे उच्चतम वर्ग है वो है 55 या अधिक, तो यहाँ पर भी ये जो ऊपरी सीमा है वो खुली हुई है। अधिक मतलब 55 या 55 से अधिक कितना ही हो, 55 से अधिक का मतलब है वो 5000 हो, 10000 हो, 20 हो, ठीक है ना, मतलब 56 हो, सत्तावन, अट्ठावन, उनसठ, साठ, कितनी भी हो, 55 से अधिक वो सारे के सारे इस वर्ग में आ जाएँगे। अब यहाँ केवल 55 से अधिक केवल दो ही हैं, छप्पन और अट्ठावन, इसलिए यहाँ पर दो ही आ रहा है और इसकी आवृत्ति केवल दो है। तो इसका मतलब यह है कि निम्नतम वर्ग वाले की निम्न सीमा नहीं है, खुली है। ऐसे ही उच्चतम सीमा जो वर्ग है उसकी अधिकतम सीमा नहीं है, वो भी खुली है। तो ये जो aavrti bantan है वो कैसा है, खुली सीमा वर्ग वाला। ठीक है, मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा। तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है लास्ट में, पहला वर्ग 25 से कम या अंतिम पचपन से अधिक दिखा रहा है, जो कि हमने अभी आपको बताया है। अगला है असमान वर्ग। अब असमान वर्ग क्या होता है? असमान का मतलब समझते हैं जो बराबर ना हो। तो इस प्रकार के बंटन में सभी वर्गों के L one minus L two एक समान नहीं होते। मतलब जो ऊपरी सीमा और निचली सीमा का अंतर है वो जितने भी आपने अभी तक एग्जाम्पल्स देखे थे सब में इक्वल था, ठीक है ना। अगर हम कह रहे थे 20 से 24 ले रहे हैं, ठीक है ना, 20 से 24 ले रहे हैं तो 24 में से अगर आप 20 को घटाएँगे तो कितना आएगा, 4 आएगा। ऐसे ही जो अगला था वो था 25 से 29, तो 25 में से अगर 29 घटाएँगे या 29 में से 25 घटाएँगे तो भी 4 आएगा, ठीक है ना। तो सात सबका जो L one minus L two या L two minus L one जो भी कहें इसको आप, वो था वो एक समान था। लेकिन जो ये असमान वर्ग है इसमें वो एक समान नहीं होगा। कैसे नहीं होगा? जैसे ये 20 से 25 है पहला वर्ग, दूसरा 25 से 30 है, इन दोनों में तो 5 का ही डिफरेंस है केवल, ठीक है ना, 5 का ही अंतर है। 30 से 25 घटाएँगे या 25 में से 20 घटाएँगे तो 5 ही आएगा। लेकिन यहाँ आप देखिए ये 40 से 30 है, 30 से 40, इसमें से अगर आप घटाएँगे इसको तो कितना आएगा, इसमें आएगा 10, ठीक है ना। तो ये समान नहीं है, जो इनका अंतर है L one minus L two या L two minus L one वो बराबर नहीं है। यहाँ ये पाँच पाँच है, यहाँ पर भी ये 5 है और यहाँ पर भी ये 5 है, लेकिन इस जगह पे ये 10 है, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया, असमान वर्ग हो गया, ठीक है ना। इस प्रकार के उदाहरण आपको कम ही मिलेंगे देखने में, ये भी लेकिन एक प्रकार का aavrti bantan का तरीका है, असमान वर्ग वाला, ठीक है, अनइक्वल क्लास वाला। अगला है sanchayi aavrti bantan, इसको बोलते हैं क्यूमुलेटिव frequency distribution, ठीक है ना। इसमें क्या होता है, आवृत्तियों के उत्तरोत्तर योग द्वारा, उत्तरोत्तर का मतलब समझते हो आप? उत्तरोत्तर का मतलब है जैसे पहला एक है, दूसरा दो है आवृत्ति, तीसरी तीन है, तो इनका आप योग करते चले आओगे। एक और दो तीन, तीन और तीन छः, ठीक है ना, इस प्रकार से इसको जोड़ते चले आओगे। उत्तरोत्तर का मतलब एक के बाद एक। योग द्वारा हम संचयी आवृत्ति उसको बोलते हैं, जो ये आप निकालेंगे इधर उसको बोलेंगे संचयी आवृत्ति, मतलब इन सब आवृत्तियों का जो जोड़ होगा वो निकलता चला जाएगा। तो इसको हम, इसके द्वारा हम संचयी aavrti bantan बनाते हैं। ये आप, इसको भी आप दो प्रकार से बना सकते हैं, ये दो प्रकार से बनाए जा सकते हैं। पहला है ऊपर की ओर से, ठीक है ना, जैसे एक चार, ठीक है ना, अर्थात one plus three nine, four plus five, ठीक है ना, मतलब एक चार नौ सोलह, इस तरीके से है, ठीक है ना, आदि। ऐसे संचयी aavrti bantan को से कम aavrti bantan कहा जाता है, ठीक है ना। जब आप ऊपर की ओर से लेके आते हैं तो उसको से कम कहा जाता है। क्यों कहा जाता है अभी आप देखेंगे। अगर नीचे की ओर से लेके आ रहे हैं आप ऊपर की ओर को, ठीक है ना, ये तो था ऊपर की ओर से नीचे की ओर आप आ रहे थे, ठीक है ना, इससे कम, इससे कम, इससे कम, ऐसे चल रहे थे आप। नीचे से ऊपर की ओर जाएंगे अर्थात छः से छः, चौदह, चौबीस, इस तरीके से लेना चाहेंगे तो ऐसे बंटन को से अधिक संचयी बंटन कहते हैं, ठीक है ना। क्या होता है अभी इसको एक बार समझ लेते हैं। जैसे पहला है ऊपर की ओर से या से कम aavrti bantan, तो ये वही चालीस विद्यार्थियों के मार्क हैं, अंक हैं, इनको हमने लगा रखा है। तो इसमें क्या है, पच्चीस से कम आप देखेंगे तो एक ही है केवल, ठीक है ना, वो है बीस। तीस से कम कितने हैं वो आप देख लेंगे, तीस से कम कितने हैं आप, जब तीस से कम आप देखने जाएंगे तो बीस तो होगा ही होगा, जो यहाँ पर एक था ये, ठीक है ना, इसके अलावा तीन और मिल जाएंगे आपको, ठीक है ना, तीस से कम आपको तीन और मिल गए, तो तीन और एक चार, कितने हो गए ये, चार हो गए। ऐसे ही पैंतीस से कम देखेंगे तो ये चार तो मिलेंगे ही मिलेंगे, क्योंकि ये सब पैंतीस, ये तीस से कम है तो पैंतीस से भी कम है, ऑब्वियस सी बात है, तो ये चार तो है ही हैं। इसके अलावा कितने और मिल जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, ये पाँच और मिल गए पैंतीस से कम, तो इन पाँच को भी आपने जोड़ लिया तो टोटल हो गया कितना, नौ। तो इसी प्रकार से आप इसको चलते चले जाएंगे और लास्ट में आप निकालेंगे साठ से कम, साठ से कम कितने मिल जाएंगे आपको अंक, चालीस, और चालीस हमारा जो विद्यार्थी थे उनकी संख्या है, कुल आवृत्ति जो है वो चालीस है, वही आ रही है, ठीक है ना। तो ये क्या है, संचयी आवृत्ति है, ये जुड़ती चली आ रही है, ठीक है ना। तो इस, ये भी एक तरीका है आंकड़ों को प्रदर्शित करने का। अब जो दूसरा एग्जाम्पल हम देखें तो वो है नीचे की ओर से, ठीक है ना, यानी कि नीचे से अब आएंगे हम, से अधिक aavrti bantan. तो इसमें क्या है, बीस से अधिक, यहाँ पे आप कम होते चले आएंगे, देखिएगा अब आप, ठीक है ना। कैसे, बीस से अधिक कितने हैं, अब आप देख रहे हो बीस है ये, ये बीस जो है बीस से अधिक ही माना जाएगा, ठीक है ना। तो बीस से अधिक हैं कितने, सारे के सारे बीस से अधिक हैं, तो ये कितनी हो गई, चालीस हो गई।
पच्चीस से अधिक, अब पच्चीस से अधिक में केवल पच्चीस और पच्चीस से ज़्यादा वाले शामिल हैं, मतलब थर्टी नाइन शामिल हैं, तो उसमें से आपको कितने घटाना पड़ेगा, सिर्फ ये वाला घटाना पड़ेगा, क्योंकि ये पच्चीस से अधिक नहीं है, बीस पच्चीस से कम होता है, तो चालीस में से एक घटा देंगे आप, ठीक है, तो कितना आ गया थर्टी नाइन। ऐसे ही तीस से अधिक, तीस से अधिक कौन होंगे, तीस से अधिक होंगे यहाँ से ऊपर की ओर, अगर आप यहाँ से नीचे की ओर पढ़ना शुरू करेंगे तो सब तीस से अधिक होंगे, ठीक है ना। तो कितने छूट रहे हैं हमारे, चार छूट रहे हैं, तो वही चार आपको माइनस करने होंगे। तो एक तो आप पहले ही माइनस कर चुके हैं, बीस वाला तो आप पहले ही माइनस कर चुके हैं, तीन और माइनस कर दिए थर्टी नाइन में से, तो कितना आ गया थर्टी सिक्स, ठीक है ना। या तो आप थर्टी, या तो या फिर आप क्या कर सकते हैं, चालीस में से चार माइनस करने पड़ते हैं आपको, अगर आप पूरे चालीस लेके चलते तो चालीस में से चार कम हो रहे हैं, ये एक दो तीन चार कम हो रहे हैं, क्योंकि तीस से अधिक की बात कर रहे हैं। ऐसे जब पैंतीस से अधिक की बात करेंगे तो आपको नौ कम करने पड़ेंगे, ठीक है ना। पैंतीस से अधिक की बात करेंगे तो आपको यहाँ तक की चीज़ें कम करनी पड़ेंगी, क्योंकि पैंतीस यहाँ शुरू हो रहा है, यहाँ से ऊपर को चलेंगे फिर हम, ठीक है ना, यहाँ से बढ़ते हुए जाएंगे। तो ये भी एक तरीका है aavrti bantan का, ठीक है ना। इसको बोलते हैं संचयी aavrti bantan. इसमें आप जोड़ते चले जाते हैं या घटाते चले जाते हैं। जब आप ऊपर की ओर से करते हैं, से कम वाली aavrti bantan करते हैं, तो आपकी आवृत्ति जुड़ती चली जाती है, और जब नीचे की ओर से जा रहे हैं, से अधिक की बात कर रहे हैं, तो आपकी आवृत्ति यहाँ पर कम होती चली जा रही है, ठीक है ना। तो ये भी एक तरीका है आंकड़ों को प्रदर्शित करने का। तो ये इस तरीके से हमने जो छठा अध्याय है वो पूरा कर लिया है। और आपको फिर जैसे मैं हर क्लास में देता हूँ, आपके साथ फिर वही अपना व्हाट्सएप नंबर शेयर कर रहा हूँ, seven eight nine five eight six zero seven five seven. कुछ भी आपको समझ में नहीं आता है, कहीं भी कोई तकलीफ़ है, कुछ नहीं समझ में आ रहा है, तो आप मेरे को इस व्हाट्सएप पे अगर मैसेज करेंगे तो मैं आपको ज़रूर उसमें हेल्प करूँगा। और अच्छे से आप चीज़ों को पढ़िए, समझ के चलिए, बहुत सरल विषय है, कुछ ऐसा मुश्किल नहीं है, आप आराम से इसको कर सकते हैं। और जितनी भी हमसे लोगों से आपकी हेल्प हो पाएगी हम लोग करेंगे। और इसके साथ साथ आप लोगों से फिर एक बार वो अनुरोध रहेगा कि आप लोग अपने जानने वाले, अपने दोस्त, ऐसे लोग जो कि किसी भी हिंदी माध्यम के बोर्ड से पढ़ रहे हैं, उनके साथ हमारी इन वीडियोस को, हमारे चैनल को ज़रूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद।